नमस्कार दोस्तों, मालदीवियन प्रेसिडेंट मोहम्मद मुइज़ु जो जब से इलेक्शन जीत के Maldives में सरकार बनाए हैं तब से ही एंटी इंडिया स्टेप लेते हुए दिखाई दे रहे हैं। चाहे वो इंडियन फोर्सेस को Maldives से निकालने की बात हो या फिर दूसरे सारे इनिशिएटिव की, चाइना से पानी मंगाने की बात हो या फिर चाइना के साथ में अपने रिलेशन को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करने की। वहीं दूसरी तरफ यही मालदीवियन प्रेसिडेंट जब इलेक्शन नहीं जीते थे उसके पहले भी ये एंटी इंडिया ही थे। इनके द्वारा जो पूरा कैंपेन चला वो एंटी इंडिया ही था, जहां पर इन्होंने इंडिया आउट कैंपेन को बहुत से दी। बट अब यही मालदीवियन प्रेसिडेंट मोहम्मद मुइज़ु को समझ आ चुका है कि कैंपेन अलग है और गवर्नेंस अलग है। वो Geography को नहीं झुटला सकते। भारत एक बहुत बड़ा इन्वेस्टर Maldives के अंदर है और अगर भारत का साथ Maldives को नहीं मिलेगा तो Maldives डूब जाएगा पूरी तरीके से। ये बात ये बहुत अच्छे से जानते हैं। इसी कारण से अब मोहम्मद मुइज़ु अपना U-Turn लेते हुए दिखाई दे रहे हैं, जिसके दौरान में हम लोगों को देखने को मिल रहा है कि रिसेंटली भारत के एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर जब Maldives के अंदर गए तो उसके बाद उन्हें सम्मानपूर्वक तरीके से वहां पर उनका स्वागत किया गया। कई सारे नए स्टेप उठाए गए जहां पर लोकल करेंसी, यूपीआई पेमेंट जैसी चीजों के ऊपर नए इनिशिएटिव देखने को मिले। इतना ही नहीं, मोहम्मद मुइज़ु ने भारत को थैंक यू कहा और कहा भारत एक इनवैल्यूएबल क्लोज अलाय है Maldives का। पर बात आती है इस तरीके का U-Turn Maldives के द्वारा क्यों किया गया, किस तरीके के गवर्नेंस इशू Maldives के अंदर आ रहे थे जब भारत का Maldives को साथ नहीं मिल रहा था। इन सारी चीजों को मैं शुभेंद्र चौहान डिटेल में आप लोगों के साथ में चर्चा करूंगा। बट उसके पहले आप लोग मेरे साथ में S R C ten Telegram group के ऊपर जुड़ सकते हो। मेरे क्लास की अपडेट, पीपीटी, पीडीएफ सब कुछ आपको वहां मिल जाएगा। UPSC CSE की तैयारी करना इंडिया के टॉप एजुकेटर से ऑफलाइन क्लास के अंदर पढ़ना है तो आप लोगों के पास में एक बहुत अच्छा मौका है। Unacademy केवल ऑनलाइन नहीं रहा, Unacademy अब ऑफलाइन भी आ चुका है। Delhi के करोलबाग, मुखर्जी नगर के अंदर, Prayagraj के सिविल लाइंस के अंदर ऑलरेडी हमारे सेंटर्स खोले जा चुके हैं, जहां पर इंडिया के टॉप एजुकेटर्स आप लोगों को ऑफलाइन क्लास के अंदर पढ़ाएंगे, जिनके द्वारा GS, CSAT, current affairs, ethics, optional यानी कि कंप्लीट UPSC CSE के कवरेज को कवर कराया जाएगा। इतना ही नहीं, आप लोगों को वन ऑन वन मेंटरशिप दी जाएगी, Test Series दी जाएगी, पूरी तरीके से आप लोगों को तैयार किया जाएगा इस एग्जाम के लिए, वो भी एक ऐसे प्लेटफॉर्म से जो सबसे ज्यादा रिलायबल है। UPSC CSE 2023 के अंदर Unacademy के बेस्ट रिजल्ट नहीं लिखे। टॉप 10 में 4 बच्चे, टॉप 20 में 10 बच्चे और टोटल 315 बच्चे Unacademy से क्वालिफाई हुए थे। अगर आपको भी Unacademy के साथ जुड़ना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने एक लिंक दी हुई है, कुछ नहीं करना है, उस लिंक को खोलना है। उसके बाद आपको उस लिंक को पूरा फिल आउट करना है। उसके बाद ना हमारी टीम आपको कॉल करेगी और कंप्लीट गाइडेंस आप लोग को, को देगी आपकी प्रिपरेशन के लिए। चलिए दोस्तों, समझने का प्रयास करते हैं यहाँ पर क्या हुआ है। देखो, रिसेंटली भारत के external affair minister S Jaishankar साहब Maldives पहुंचे। इस दौरान में कुछ बड़े इनिशिएटिव्स के ऊपर काम किया गया।
और कुछ बड़े एमओयू साइन किए गए, जहां पर भारत का यूपीआई सिस्टम Maldives में इंट्रोड्यूस किया जाएगा। हजार मालदीवियन ब्यूरोक्रेट भारत में आएंगे, इनको भारत में ट्रेनिंग दी जाएगी और फिर ये Maldives में वापस जाएंगे, वहां पर ब्यूरोक्रेसी संभालेंगे। सीवेज नेटवर्क इनॉग्रेशन किया गया जो कि भारत द्वारा डाला किया गया था, और छह नए कम्युनिटी बेस्ड डेवलपमेंट प्रोजेक्ट जो कि हेल्थ एजुकेशन जैसी चीजों से रिलेटेड है, उनके प्रोजेक्ट भारत को हैंडओवर किए गए। इस तरीके की चीजें देखने को मिली जो क्लियरली दर्शाती है कि Maldives जो है वो अब भारत के क्लोज आना चाहता है। और इसी दौरान में भारत के external affair minister S Jaishankar साहब ने अपनी मीटिंग के अंदर कहा कि मालदीव केवल हमारा नेबर नहीं है बल्कि हमारा एक क्लोज अलाय है, क्योंकि हमारी कई सारी चीजें आपस में मिलती हैं, क्योंकि हम आपस में समुद्र की बॉर्डर को शेयर करते हैं। ऐसी कंडीशन के अंदर सेम रिस्पॉन्स Maldives के द्वारा भी दिया गया। वहां से भारत ने जो स्टेटमेंट दिया उसका रेसिप्रोकेशन आया। Maldives के अपनी द्वारा कहा गया कि भारत Maldives का एक क्लोज अलाय है और एक इनएवैल्यूएबल पार्टनर है। वही मालदीवियन प्रेसिडेंट जो एंटी इंडिया कैंपेन चला रहे थे, उनके द्वारा इस तरीके के स्टेटमेंट आए। इस स्टेटमेंट का एक पीछे मेजर कारण है, Maldives के प्रेसिडेंट को यह समझ आ चुका है कि सरकार चलाना कैंपेन चलाने से काफी ज्यादा अलग है, क्योंकि जो अभी तक इन लोगों की पॉलिसी रही उनके कैंपेन के चलते, उसकी वजह से ओवरऑल रूप से Maldives जो है वो नुकसान में ही गया है। आईएमएफ की रिपोर्ट बताती है कि Maldives के अंदर इकोनॉमिक क्राइसिस नया अनफोल्ड हो रहा है, क्योंकि Maldives के अंदर एक तो इंपोर्ट बहुत हाई है। इंपोर्ट हाई क्यों है? क्योंकि देखो Maldives क्या है, छोटे मोटे आइलैंड है, वहां पर कोई Agriculture बहुत होता नहीं, पानी वहां पर मिलता नहीं, पूरा खारा पानी वाला एरिया है। ऐसी कंडीशन में पानी तक तो इनको इंपोर्ट करना पड़ता है, इस कारण से यहाँ पर इंपोर्ट बहुत ज्यादा है। दूसरी तरफ चाइना ने इनको भारी मात्रा में डेप्ट दिया हुआ है, आप क्लियरली यहाँ देख सकते हो, और ये डेप्ट लगातार बढ़ ही रहा है, जिसके कारण से Maldives को दिक्कत आ रही है और Maldives की जो ओवरऑल रेटिंग है वो भी गिरा दी जा रही है। Maldives की रेटिंग के गिरने की वजह से Maldives में इन्वेस्टमेंट भी कम हो रहा है। इतना ही नहीं, Maldives दूसरी तरफ ये भी देख रहा है कि यार जिस चाइना पे हम भरोसा कर रहे हैं वो पाकिस्तान के अंदर जो कर रहा है, जहां पर शुरुआत में लोन दिए और उसके बाद में बोला कि भाई तुमको पैसे वापस ही करना, पाकिस्तान ने कहा कि भाई अभी नहीं दे सकते, बाद में ले लेना। बोले नहीं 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 तुमको अभी देना। Maldives को लगा कि भाई हम तो फंस जाएंगे। वहीं तीसरी तरफ आप यहाँ क्लियरली देख सकते हो कि भारत के साथ में जो दुश्मनी है वो भी महंगी पड़ी, क्योंकि भारतीय लोग भारी मात्रा में Maldives के अंदर जाते थे, टूरिज्म चलता था, वो Maldives की एक बड़ी इकोनॉमी टूरिज्म डिपेंडेंट है। अब भारतीय लोगों ने जाना कम कर दिया, जिसका नुकसान डायरेक्टली Maldives को फेस करना को मिल रहा है, जिसकी वजह से Maldives में एक नया इकोनॉमिक क्राइसिस अनफोल्ड हो रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पर ये U-Turn जो है वो देखने को मिला है। अब ये U-Turn ऐसा नहीं है कि मालदीवियन प्रेसिडेंट अचानक से प्रो इंडिया हो गए, नहीं।
उन्होंने जो पूरा कैंपेन किया, उन्होंने जो पार्लियामेंट के अंदर बहुमत हासिल की, वो सब एंटी इंडिया स्टेप से थी, वो सब इंडिया आउट से थी। ऐसी कंडीशन के अंदर वो अचानक से प्रो इंडिया नहीं हो सकते। मतलब maldives में वो समय नहीं आ सकता जो पहले हुआ करता था जहां पर प्रो इंडिया गवर्नमेंट थी। बट अब मालदीवियन प्रेसिडेंट को समझ में आ चुका है कि कैंपेन गवर्नेंस से अलग है और वो Geography को डिनाई नहीं कर सकते क्योंकि उनकी डायरेक्ट बॉर्डर भारत से शेयर है और वो भारत के ऊपर डिपेंडेंट है। इस कारण से एक न्यूट्रल स्टैंड यहाँ पर लेने का प्रयास किया जा रहा है। हालांकि maldives के इन सारे स्टेप से भारत को क्या प्रभाव पड़ता है, तो देखो प्रभाव तो पड़ता है, पर भारत ने ओवरऑल रूप से maldives के केस में खास रूप से एक मैच्योर स्टैंड लिया है, जहां पर maldives ने कुछ भी किया हम लोगों ने चुपचाप मान लिया कि हाँ ठीक है यार भाई तुम कह रहे हो हमारी फोर्सेस को बाहर ले जाना, हम ले जाएंगे। उसके बावजूद भी हम maldives के अंदर लगातार एड वगैरह देते रहे। इसके पीछे एक मेजर कारण है कि भारत अब वो पुरानी वाली पावर जो एकमात्र पावर इंडियन ओशन में हुआ करती थी वो नहीं रहा। अब चाइना भी इंडियन ओशन में एंटर कर रहा है और भारत के पड़ोसी देशों के ऊपर अपने इन्फ्लुएंस को बढ़ा रहा है। चाहे आप maldives देख सकते हो, चाहे आप बांग्लादेश देख सकते हो, बांग्लादेश में भी अब एंटी इंडिया चीज़ें देखने को मिल रही हैं। वहीं दूसरी तरफ आपको नेपाल में भी इस तरीके की चीज़ें दिखाई देंगी, पाकिस्तान में इस तरीके की चीज़ें दिखाई देंगी। इन सारी चीज़ों के चलते भारत को एक बहुत पतली रोप के ऊपर चलना पड़ रहा है, जहां पर बहुत ज़्यादा सहेंगे तो हमारा बुली हो जाएगा और अगर हम बिल्कुल ही ना सहेंगे तो उसकी वजह से हमारे रिलेशन ख़राब हो जाएंगे। तो इन दोनों के बीच में हम लोग एक बीच पतली रोप पे चल रहे हैं। आई होप ये सारी बातें आपको समझ में आई होंगी। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक करना, लेक्चर बहुत अच्छा लगा हो तो नीचे सच टेन कमेंट करना। UPSC CSE की तैयारी करना इंडिया के टॉप एजुकेटर से, ऑफलाइन लाइफ के अंदर पढ़ना है तो आप लोगों के पास में अच्छा मौका है। Unacademy अब केवल ऑनलाइन नहीं रहा, Unacademy अब ऑफलाइन भी आ चुका है। Delhi के करोलबाग मुखर्जी नगर के अंदर, Prayagraj सिविल लाइन्स के अंदर हमारे सेंटर्स खोले जा चुके हैं। अगर आपको हमारा सेंटर देखना है तो इस वीडियो को एंड तक देखना।